जय हिंद दोस्तों, हमारे देश में लॉकडाउन लगा हुआ है और इस लॉकडाउन की वजह से वो लोग ज़्यादा परेशान हैं जो रोज़ाना कमाते हैं और खाते हैं। दोस्तों, अगर उन्हें पेट भरना है और उन्हें कमाने जाना है तो वो घर से बाहर निकलते हैं तो वो पुलिस की डंडे की पिटाई खाकर वापस घर लौटते हैं। सरकार ने उनके लिए कुछ नहीं किया है। आपको याद है कि लॉकडाउन की वजह से लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, अस्पताल में अच्छा इलाज नहीं मिल पा रहा है, तो वो सिर्फ लोग जो गरीब लोगों के लिए अच्छा इलाज नहीं दे पा रही है हमारे देश की सरकार, तो वो गरीब लोगों को खाना कैसे दे पाएगी, वो आप जानते हैं दोस्तों। दोस्तों ऐसा ही मामला uttar pradesh के जो एक डिस्ट्रिक्ट है, एक ज़िला है unnao, वहाँ से सामने निकल कर आया। एक फैसल नाम का लड़का अपना पेट भरने के लिए घर से सब्जी बेचने निकलता है और वहाँ पर उसका पुलिस का, uttar pradesh की पुलिस यानी योगी जी की पुलिस से सामना हो जाता है। किसकी पुलिस से? योगी जी की पुलिस से। वो योगी जी की पुलिस जो आजकल एनकाउंटर स्पेशलिस्ट मानी जाती है। अब उससे जो सामना हो जाता है, नाम तो उसने पूछ ही लिया योगी जी की पुलिस ने, क्या नाम? फैसल नाम। और फैसल नाम है, मुसलमान है। अब तो उसका कैसा बर्ताव होगा योगी जी की पुलिस से, वो आप दोस्तों जानते हैं। अब दोस्तों योगी जी की पुलिस से किस तरीके का सामना हुआ मैं आपको बताता हूं। दोस्तों योगी जी की पुलिस ने उस फैसल नाम का जो सब्जी बेचता है, अपना घर चलाने के लिए सब्जी बेचने निकला इस लॉकडाउन की वजह से, वहीं दोस्तों लॉकडाउन अपना घर चलाने की वजह से और अपना पेट भरने की वजह से वो घर से सब्जी बेचने के लिए निकला, क्योंकि लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा परेशान है गरीब जो तबका है दोस्तों। सरकार ने तो कुछ उनके लिए नहीं किया। अब दोस्तों सब्जी बेचने योगी जी की पुलिस से सामना हो जाता है तो योगी जी की पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है, गिरफ्तार करके उसे थाने ले जाती है, तो थाने ले जाने टाइम तक उसे मारती पीटती हुई लेकर जाती है। ये मैं अपने पास से नहीं बोल रहा हूँ, ये परिवार जो है, परिजन जो है वो आरोप लगा रहे हैं। और दोस्तों वहां पर फिर थाने के अंदर उसकी पिटाई करते हैं पुलिस वाले और वहां पर उसकी तबीयत खराब हो जाती है, वो हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो वहां पर डॉक्टर मृत घोषित कर देते हैं। अब दोस्तों क्या है पूरा मामला मैं आपको पढ़कर बताता हूं, उसके बाद फिर आगे की बात करेंगे। स्क्रीन पर देखिए, unnao के unnao के bangarmau सब्जी विक्रेता की मौत के मामले में मृतक की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पुलिस की ज्यादती के सबूत मिले हैं। सिर में गंभीर चोट से मौत होने की पुष्टि हुई है। पीठ, हाथ, छाती समेत शरीर के अन्य हिस्सों में डंडों के निशान बता रहे हैं कि पुलिस ने कोतवाली में उसे बेरहमी से पीटा। मामले की गंभीरता को देखते हुए एसएसपी शकी शेखर सिंह ने बंगरमाऊ थाने के दो सिपाहियों और एक होमगार्ड के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज करके उन्हें सस्पेंड कर दिया है। दोस्तों बता दें चले कि शुक्रवार को कोरोना कर्फ्यू के दौरान ठेले पर आलू बेच रहे सब्जी विक्रेता को पुलिस पकड़कर कोतवाली ले गई। वहां अचानक उसकी हालत बिगड़ गई। पुलिस आनन फानन उसे लेकर सीएचसी पहुंची, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सब्जी विक्रेता की मौत से आक्रोशित परिजनों ने पुलिस पर पिटाई का आरोप लगाते हुए सीएचओ में हंगामा शुरू कर दिया। देखते ही देखते हजारों की संख्या में लोग सड़क पर आ गए और शव रखकर जाम लगा दिया। हालत बिगड़ते देख तीन थानों की पुलिस के साथ अफसर पहुंचे और जांच के बाद कार्रवाई का आश्वासन देकर शांत कराने का प्रयास किया। इस दौरान भीड़ और पुलिस के बीच धक्का मुक्की हुई। रात तक लोग जाम लगाते हुए। भटपुरी निवासी मोहम्मद फैसल 18 साल का सिर्फ था फैसल, पुत्र इस्लाम हुसैन सब्जी बेचता था। शुक्रवार दोपहर दो बजे वह सब्जी मंडी के पास स्थित अपने घर के बाहर ठेले पर सब्जी बेच रहा था। तभी चौकी के पुलिसकर्मी पहुंच गए। पुलिस को देख फैसल व अन्य दुकानदार भाग पड़े। सिपाहियों ने फैसल को पकड़ लिया और मारपीट कर बाइक पर बिठाकर कोतवाली लेकर चले गए। अब दोस्तों मार पिटाई करके कोतवाली ले गए और कोतवाली में उसे इतना पिटाई करी कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह साबित हो गया है कि पुलिस की पिटाई से फैसल की जान गई है। दोस्तों फैसल तो चला गया है, उसका अंतिम संस्कार यानी कब्रिस्तान में उसे दफना भी दिया है, पर इसका जिम्मेदार कौन है ये सवाल उठता है। क्या इसका जिम्मेदार लॉकडाउन है, या फिर वो जिम्मेदार हैं जो पुलिस वालों ने उसे मारा, या फिर वो जिम्मेदार है या उसका फैसल का जो पेट है जो भूख मांग रहा था, क्या वो जिम्मेदार है जिसकी वजह से अपना पेट भरने की वजह से फैसल घर से बाहर सब्जी बेचने गया था? क्या पता था उसके परिवार को कि वो अगर अपना पेट भरने और अपने परिवार का पेट भरेगा, भरने के लिए वो सब्जी बेचने जाएगा, तो क्या उसका योगी जी की पुलिस जो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट आजकल मानी जाती है, योगी जी कहते हैं कि वो ठोक देगी हमारी पुलिस अगर ऐसा कुछ भी बदमाशी करेगा कोई, तो उस फैसल को योगी जी की पुलिस ने ठोक दिया। अब दोस्तों दो सिपाही और एक होमगार्ड के ऊपर गाज गिरी है, दो तीनों को सस्पेंड कर कर तीनों को हत्या का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। दोस्तों ये पहला ऐसा मामला सामने निकल कर नहीं आया है। जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2014 से हमारे देश में बनी है, जब से मुसलमानों को इस तरीके की नज़र से देखा जा रहा है कि इस देश के दुश्मन हैं मुसलमान, ऐसा देखा जा रहा है कि इस देश के हैं ही नहीं मुसलमान और इस देश की आज़ादी में उनका कोई रहा ही नहीं है, ऐसा देखा जा रहा है। अगर कोई मुसलमान किसी चीज़ को लेकर आवाज़ उठाता है, अपने हक में आवाज़ उठाता है, जबकि इस देश का जो संविधान है उसको इजाज़त देता है, अगर मुसलमान कोई अपनी काम के लिए या कोई ऐसी आवाज़ उठाता है सरकार के खिलाफ जो गलत हो रही होती है, अपने लिए आवाज़ उठाता है, तो उसको इस तरीके से ट्रीट किया जाता है या इस तरीके से कहा दे दिया जाता है बड़े आराम से कि ये तो मुसलमान है, ये तो पाकिस्तानी है, अगर इन्हें इस देश से प्रॉब्लम है तो वो पाकिस्तान जा सकते हैं। क्यों जा सकते हैं पाकिस्तान? क्या इस देश की आज़ादी में पाकिस्तान मुस, मुसलमानों का भारत में आज़ादी कराने के लिए क्या उनका कोई योगदान नहीं था? जलियांवाला बाग आपको याद होगा किस तरीके से मुसलमानों ने उस, उसके अंदर अपनी कुर्बानी दी। क्या मुसलमानों को कोई नहीं रहा है? जो लोग मुसलमानों के ऊपर सवाल उठाते हैं, आरएसएस का कभी भी आज़ादी के टाइम भारत को आज़ाद कराने में नहीं रहा। वो तो अंग्रेज़ों के साथ थे, वो तो अंग्रेज़ों के साथ खड़े थे। पर दोस्तों ये जो देश आज़ाद हुआ है ये सिर्फ किसी एक धर्म के लोगों ने आज़ाद नहीं कराया है, सभी भारतीय एक साथ आए, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, आप सब एक साथ मिलकर उन्होंने इस देश को आज़ाद कराया। दोस्तों हमारे देश में अब जान लेने की जो कीमत है वो बहुत ज़्यादा सस्ती हो गई है। अभी हरियाणा का आपने मामला सुना होगा, एक आसिफ नाम का जो जिम ट्रेनर था उसकी लिंचिंग कर दी गई। दोस्तों जब से भारतीय जनता पार्टी हमारे देश में आई है, ऐसे सामने मामले सामने निकलते आ रहे हैं और ये बढ़ते ही जा रहे हैं। जबकि एक ऐसा मैसेज देना चाहिए सरकार को और ऐसा एक ऐसा कानून बनाना चाहिए सरकार को जिससे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में एक मैसेज जाएगा, अगर भारत के अंदर किसी की जान ले जाएगी तो उसके साथ ऐसा ट्रीट किया जाएगा, उसको ऐसी सज़ा दी जाएगी। अब दोस्तों देखना होगा, हत्या का तो मुकदमा दर्ज हो गया है। एक फैसल जो सब्जी बेचता था अपना पेट भरने के लिए वो घर से बाहर निकला, अब उसकी जान चली गई, पुलिस ने उसकी जान ले ली। मतलब जो अमीर लोग हैं उनके लिए, जो बड़े-बड़े लोग हैं वो तो अपना काम चला रहे हैं, उनको तो पुलिस की हिम्मत नहीं है कह दे। पर एक गरीब, मतलब एक गरीब शख्स, मतलब एक ठेला सब्जी बेचने वाला फैसल पूरे देश में कोरोना फैला देगा अगर उस पर डंडा नहीं बजाया, उसे घर में नहीं घुसाया तो। देश में आपको याद होगा कुंभ भी चला है, वहाँ पर ढाई हज़ार तीन हज़ार को पॉजिटिव भी केस निकल कर आए, सरकार ने उस पर कोई फैसला नहीं लिया। और ये जो योगी जी की पुलिस है, ये योगी जी की जो गुंडा वाली पुलिस है, ये एक फैसल लड़के को समझ रही है कि पूरे दुनिया, पूरे देश में ये कोरोना फैला देगा। चलिए उसकी जान तो चली गई है, अब आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पूरी वीडियो को देखने के बाद, आप क्या सोचते हैं? आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।